लक्षमी खाला खजाना में आपका बहुत-बहुत स्वागत है देखिए आज हम आपको आम पन्ना दिखाना दिखाते हैं बनाके देखिए कच्छा आम है इसको अच्छे से दोके मैंने रख लिया 200 ग्राम के करीब आम है और यह एक चमत मैंने सौंफ को पहले ही भी होके क्या है देखिए आम को काट के अच्छे से छीटे के देखिए छील के मैं आपको काट के दिखाती हूं मुझे भी अप 그 अब देखी हमारा आम का पल्म काट के रख लिया देखी जब इसमें जाली पड़ जाती है नथी इसका अच्छन वनता देखे एक आम मेरा ऐसे कच्चा निकल गया, तो कई बार काटने में ये गुठली आ जाती है, तो इसका आप ध्यान रखें, अगर ये आ गई तो आपका पन्ना कड़वा हो जाएगा, ये जरूर ध्यान रखें, छोड़ी जाली पड़ जाती है, जबी इसका पन्ना अच्छा देखिए, मैं इसको एक बरतन में चड़ाती हूँ, और पानी इसमें बिल्कूल ज़्यादा नहीं डालेंगे, हल्का असा 100 ग्राम की करी मैंने इसमें पानी डाला है, और इसको गैस पे चड़ाती हूँ, मैं इसको गैस पे चड़ाती हूँ, इसको एक उवरल आएगा, आपके छोड़ देती हूँ, देखती हूँ, अगर मेरी आम पक गया है, तो मैं आपको फिर दिखाती हूँ, देखिए, हमारा आम देखिए, एकदम पक के तयार हो गया, अब इसको मैं गैस से उतारती हूँ, इतने ये ठंडा होगा, इतने हम अपनी चासनी बनाते हैं, चीनी है, इसमें हम पानी डालेंगे, देखिए, पानी ज्यादा नहीं डालेंगे, और चासनी वैसी नी बनाएंगे, जो हाथ को थोड़ा चिप्याने लगे, मैं आपको दिखाती हूँ, थोड़ा पानी और डालेंगे, इसमें, देखिए, और चासनी को धक्के नहीं और थोड़ा चलाते हैं जो चीनी ना जम जाए देखिए चासनी तयार होती है इतने हमारा ठंडा हो रहा है मैं फिर आपको दिखाती हूँ देखिए आम का पल्म हमारा ठंडा हो गया है गुदा अब इसको हम जार में जार में डाल देंगे और यह जो मैंने सौंफ बिगो के रखे हुई थी इसको भी डाल दूंगी सौंफ ऑप्सनल है आप डाले या ना डाले और देखिए पोदीना है 20 ग्राम के करी यह मैं पोदीना भी इसमें डाल नहीं हूँ देखिए और यह देखिए नमक एक चम्मच से थोड़ा ज्यादा है सफेद नमक और यह एक चम्मच मैंने नाप के रखा हुआ है यह काला नमक है और कम ज्यादा बाद में भी पड़ सकता है ऐसी कोई बाती है आप इसको मैं चलाती हूँ और फिर दिखाती हूँ आपको देखिए चासनी भी हमारी बनके तैयार है इसमें एक दो तीन तार के ऐसी कुछ नहीं थोड़ा उंगली को चिप-चिप करने लगे तो समंझी आपके चासनी तैयार है देखिए मैंने यह मिक्सी में जार में डालके पीस लिया था अब इसको दीरे-दीरे मैं डालूँ देखिए अब इसमें उबाल आएगा ना इसलिए हम पानी डाल सकते हैं और बाद में भी आप पानी आपको ज्यादा पत्ला करना तो उबाल के पानी डालिए और देखिए थोड़ा उबाल आएगा इसमें मैं फिर आपको चान के दिखाती हूं देखिए हमारे आम पना में उबाल आ गया इसको थोड़ा मैं ठंडा करके फिर देखिए इसमें चान के दिखाऊंगे और इस टेम आम बहुत आया हुआ मार्किट में और वैसे भी सस्ता है और ये गर्मियों में बना के रखें आप दो मेने तक तो वैसे भी पी सकते हैं औ और आपको पूरे साल के लिए रखना है तो साइट्रिक ऐसे डालके आप इसको फ्रीज में रख सकते हैं अब ये थोड़ा ठंडा होगा मैं चान के और गिलास में डालके आपको दिखाऊंगे बना हमारा फटाफट बनके तयार है और कुछ लोग इसको सोड़ा डालके भी पीते हैं कुछ ऐसे देखिए आप गिलास से पीजिए चाहाँ बावल में डालके डाइनिंग के बैठके शिपशिप करके आनन्द लीजिए और ये गर्मि में बहुत ही फायदेबंद है आम इ बताईए कि आपको कैसा लगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक बटन दवाना बिलकुल ना भूलें और देखिए यह मैंने छाना था तो इतना इसमें यह निकला कुछ लोग नहीं चानते हो थोड़ा चबा-चबा के आता तो उनको अलग होता है मैंने इसक दोड़ा डालिए और पीजिया रापाना अंग लीजिए और इसके उपर ढूना हुआ जीरा भी डाल सकते हैं देखिए यह गर्मियों के लिए बहुत ही फायदेबंद है बच्चों के लिए बढ़ों के लिए हाजमा बहुत करता है बहुत ही ठंड़ा रहता है जैस्री हिस्तना जैसे पर केस्तख़.